हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में। आज हम बात करने वाले हैं UP triple S C PT exam 2022 के बारे में। देखिए दोस्तों, यूपी ट्रिपल एस सी की ओर से नोटिस जारी कर दिया गया, आपकी जो आवेदन की तिथि थी वो आपकी बढ़ा दी गई है। ऐसे हजारों कैंडिडेट थे जिनकी फीस जमा नहीं हो पा रही थी या देखिए ऑनलाइन आवेदन नहीं हुआ था, उन सभी के लिए जो है एक अच्छी खबर है। और जिनका ऑनलाइन आवेदन अभी तक नहीं हुआ है, देखिएगा आप जो है ऑनलाइन आवेदन कर दीजिएगा। ये आपका नोटिस है आपका यूपी ट्रिपल एस सी की ओर से। देखिए यहाँ पे इसमें दिया है का, यहाँ पे आप देख सकते देखिएगा, प्रारंभिक अर्हता परीक्षा पीटी के अंतर्गत ऑनलाइन आवेदन शुल्क जमा करने, आवेदन सबमिट करने की अंतिम तिथि अपरिहार्य कारणों से 27 जुलाई से बढ़ा के आपकी यहाँ पे जो है आपका 31 जुलाई आपकी जो है कर दी गई है। और यहाँ पे दिया है आपका शुल्क समायोजन एवं आवेदन में संशोधन की तिथि पूर्ववत जो है आपका 3 अगस्त रहेगी, यानी कि आपका जो ये जो संशोधन की तिथि आपकी ये 3 अगस्त रहेगी, लेकिन आपकी जो ऑनलाइन आवेदन की तिथि आपकी ये 31 जुलाई तक जो है आपकी कर दी गई। आप सभी अच्छे से भर दीजिएगा अपना फॉर्म, अब लेट आप जो है बिल्कुल भी मत करिएगा। और ये जो आपकी पेट की परीक्षा है आपकी ये 18 सितंबर को होने वाली, लगभग आपके पास 50 दिन का समय है और अच्छे से अपना सिलेबस के अकॉर्डिंग तैयारी करिएगा और आप अपना एक जो है टारगेट बना के चलेगा जिससे कम से कम समय में आप अपना जो सिलेबस है वो आप कवर कर सके। और देखिए आने वाली जो नई वैकेंसी होगी, जैसे आपकी वीडियो की वैकेंसी, लोअर पीसेस की वैकेंसी, इसी के साथ साथ एक आपका एडिट कॉलेज में आपकी क्लर्क की वैकेंसी आएगी। ये जो भर्ती होगी आपकी पेट 2022 के माध्यम से होगी। और ये जो आपकी वीडियो की भर्ती आएगी लगभग आपकी 4000 पदों पे होगी। तो इसके लिए आपका जो है ट्रिपल सी होना अनिवार्य, अगर अभी तक आपने नहीं किया तो आप जो है उसको कर लीजिएगा। और आप जो है PET EXAM 2022 देने जा रहे थे तो देखिएगा ये जो कट ऑफ थी आपकी लेखपाल वैकेंसी की 8000 पद थे, उसमें देखिएगा किन कैंडिडेट को जो है यहाँ पे मौका दिया गया है। जिनका देखिएगा जनरल में ओबीसी और आपका ईडब्ल्यूएस में आपका बासठ अंक से भी आपका जो है ऊपर कट ऑफ गया है। तो आप ये मान के चलेगा अगर आप 50, 55, 60 क्वेश्चन का स्कोर करते तो उससे कोई फायदा नहीं होगा। आपकी आने वाली जो वैकेंसी होगी ज़्यादा वैकेंसी नहीं आएगी उसमें, क्योंकि 3000 4000 पदों पे ही आपकी भर्ती होगी। जैसे लोअर पीसेस की वैकेंसी होगी लगभग 1000 पदों पे होगी। तो इसमें जो है आपका हाई कट ऑफ जाएगा, यानी कि आपका 70 प्लस 75 प्लस की आपको जो है तैयारी रखनी है। और यहाँ पे देखिएगा गर्ल्स कैटेगरी में देखिएगा आपका चौंसठ अंक से भी ऊपर कट ऑफ गया, 8000 वैकेंसी। आगे अगर 1000 2000 वैकेंसी आएगी तो इसमें कितना कट ऑफ जाएगा, इसको ध्यान में रखकर ही आप तैयारी करें। चलिए इसके बाद बात कर लेते हैं आपका UP triple S C PET book 2022 के बारे में। देखिएगा जो कि आपकी चक्षु पब्लिकेशन की है। इस बुक में आपको जो है दो पिछले वर्ष के प्रश्न पत्र मिलेंगे, आपका फर्स्ट और आपका सेकंड पाली का, और लगभग 2000 से भी ज़्यादा आपको सब्जेक्ट वाइज इसमें क्वेश्चन देखने को मिलेगा। और ये जो पूरी बुक है आपकी, ये पेट एग्जाम 2022 के अकॉर्डिंग जो है पूरी तैयार की गई है। और इसी बुक में आपको जो है सिलेबस भी मिल जाएगा आपका कौन कौन सा सब्जेक्ट कितने क्वेश्चन का। और देखिए यहाँ पे जैसे आपका गणित के अंदर आपके सारे के सारे टॉपिक आपको तैयार नहीं करने, जैसे आपका Hindi का जो सिलेबस है आपका, जो इसमें टॉपिक दिया है उन्हीं को आपको फोकस करना है, इसी के अकॉर्डिंग आपका जो है पेपर आएगा। और ये जो है इस बुक का इंडेक्स है, यहाँ पे आप इसमें देख सकते, देखिएगा कंप्लीट आपका सब्जेक्ट इसमें दिया है, कौन कौन सा सब्जेक्ट आपका रखा गया इसके अंतर्गत। और ये आपका फर्स्ट और आपका सेकंड पाली का जो पेपर है ये आपका बुक के स्टार्टिंग में आपका मिल जाएगा। देखिएगा यहाँ पे आपको ये भी आइडिया हो जाएगा कि आपका किस सब्जेक्ट से कौन से क्वेश्चन पूछे गए, कौन कौन से टॉपिक से क्वेश्चन पूछा गए। बहुत ही अच्छे से इसमें जो है आपका एक्सप्लेन किया गया आपका। और अगर आपको अच्छा स्कोर करना है तो आप जो है सेल्फ स्टडी पे ज़्यादा ध्यान दीजिएगा। जो टॉपिक इसमें दिए बहुत ही देखिए इजी क्वेश्चन आपके बेसिक क्वेश्चन है, सीधा सीधा आपके टॉपिक से पूछे गए हैं। और चक्षु पब्लिकेशन का स्टडी गाइड बुक के साथ साथ जो है यहाँ पे देखिएगा Practise Sets भी आता है, इसमें आपको 20 Practise Sets और दो प्रीवियस ईयर आपको मिलने वाले हैं। कुल मिला के आपको इसमें 22 पेपर मिलेंगे। ये बुक और आपका जो Practise Sets है ये आप अपने नज़दीकी बुक स्टोर से भी ले सकते हैं। अगर आप ऑनलाइन मंगाना चाहते हैं DESCRIPTION में लिंक है, वहां से भी जाके आप इसको मंगा सकते हैं। चलिए अब देख लेते हैं, देखिएगा अगर आप खुद से भी आप नोट्स रेडी कर रहे होगे तो आप जो है अच्छे से शॉर्ट नोट्स रेडी करिएगा। जैसे आपका राष्ट्रीय आय, राष्ट्रीय आय के बारे में जितना भी क्वेश्चन आपका यहीं से पूछा जाएगा तो आप इसको कम से कम समय में आप तैयारी कर सकते हैं। जैसे आपका मानव विकास सूचकांक से क्वेश्चन पूछा गया था पिछले वर्ष भी आपके सिलेबस में, आपका पेट के एग्जाम में, तो आपको ऐसे क्वेश्चन जो है ऐसे नोट्स बनाइएगा। देखिए जैसे आपका वित्त मंत्रालय से क्वेश्चन पूछा गया था आपका पिछली बार भी आपके पेट के एग्जाम में, यानी कि आप बुलेट पॉइंट लिखिएगा जो सीधे सीधे आपके एग्जाम में पूछा जाता है। देखिएगा जैसे गरीबी का ये टॉपिक है तो यानी कि आपका गरीबी से रिलेटेड आपकी जो समिति है, आपकी कार्यक्रम चलाए गए, यहीं से क्वेश्चन आएगा। कौन कौन से जो है आपका गरीबी हटाओ का नारा किस योजना में दिया गया, कौन सा गरीबी उन्मूलन का नारा किस योजना में दिया गया। तो इस तरीके से आप अपने नोट्स अगर बनाते हैं, सेल्फ स्टडी इस परीक्षा में बहुत ज़्यादा आपकी काम आएगी। जैसे आपका पंचवर्षीय योजना है, देखिएगा यहाँ से क्वेश्चन आना ही आना है क्योंकि आपका सिलेबस में दिया है। तो पंचवर्षीय योजना देखिएगा आपका कैसे आपका जो है एक पेज में पूरा समेट दिया गया है इसमें। इसके अलावा देखिएगा विविध आपका जो है दस अंक का है और इसमें दिए विश्व के संगठन और उनके मुख्यालय है, अनुसंधान केंद्र भी दिए गए। दो टॉपिक तो मोस्ट इंपोर्टेंट है, यानी कि आपके इसमें कम से कम एक एक क्वेश्चन, दो दो क्वेश्चन इसमें पूछा जाएगा, तो आप इनको ऐसे भी तैयार कर सकते हैं जो कि आपका डायरेक्ट एग्जाम में क्वेश्चन आ सके। देखिए पिछली बार आपका यूएनओ से भी पूछा गया था, यूएनओ से रिलेटेड आपका जो है देखिएगा इसमें नोट्स कैसे रेडी किए गए आपका, इसके बारे में इसकी स्थापना कब हुई, इसके सदस्य कौन है, ठीक है, इसमें अंतिम सदस्य कौन है, भारत इसमें कब शामिल हुआ, इसकी कितनी भाषा है, इसके कितने अंग है इसमें, ठीक है। तो इनका देखिएगा नोट्स ऐसे रेडी करिएगा। और ये बहुत सारे जो नोट्स है हमारे anuj gs academy जो टेलीग्राम ग्रुप है वहाँ से भी आपको इनका पीडीएफ जो है काफ़ी सारा मिल जाएगा। इसके अलावा हमारी ये जो क्लास है आपकी anuj gs academy जो आपकी यूट्यूब चैनल है उस पर आपकी जो प्लेलिस्ट बनी हुई उस पर भी आपको ये वीडियोज़ मिल जाएगी आपकी टॉपिक वाइज। जैसे आपका जीएसटी का ये टॉपिक है, इकोनॉमिक्स में काफ़ी अच्छा टॉपिक है। अब जीएसटी से रिलेटेड आपका अगर क्वेश्चन आएगा तो इसी के अंतर्गत जो है पूछा जाएगा आपका। और देखिएगा वन लाइनर जो है होते हैं ना आपके क्वेश्चन, उन पे कम फोकस करिए, जो आपके टॉपिक है उन पे आप ज़्यादा फोकस करिए। जैसे आपके टॉपिक क्लियर होते उसके बाद आप ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन की प्रैक्टिस करें, बहुत ज़्यादा आपको इसमें फ़ायदा होगा आपकी इस परीक्षा में।